Hello everyone, welcome to Sarkari exam Wala. सामान्य हिंदी का डेली सात बजे जो आपका शाम में क्लास चल रहा है उसी का ये पार्ट नंबर सत्रह है। डेली बेसिस पर क्लास आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। 2021 के सभी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप 2022 के किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी ये क्लासेज हो जाते हैं। इसमें पूरे हिंदी का एमसीक्यू शामिल किया गया है, जिसमें बहुविकल्पी यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे। सभी क्वेश्चन जो है व्याख्या के साथ होंगे। जिन क्वेश्चंस के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है व्याख्या हम उसमें प्रोवाइड करते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनमें व्याख्या की जरूरत नहीं है, जैसे आपको वर्तनी बोल दिया जाए तो वर्तनी में कोई खास व्याख्या की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। पर्यायवाची में कोई खास व्याख्या की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तद्भव तत्सम वाले जो शब्द होते हैं या अनेकार्थी शब्द होते हैं उनमें व्याख्या की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए व्याख्या उन क्वेश्चन में प्रोवाइड नहीं किए जाते। लेकिन जो जरूरी क्वेश्चन होता है वहाँ पर व्याख्या आपको प्रोवाइड किया जाता है। सारे सारे क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। ये सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। यूपी पीसीएस के तहत जो समीक्षा अधिकारी यानी आर ओ ए आर ओ का एग्जाम होता है उसके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दरोगा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि यूपीएसआई, बिहार एसआई वगैरह के एग्जाम होते हैं। पुलिस एग्जाम के लिए भी जरूरी है, जो लोग भी यूपी पुलिस की तैयारी करते हैं उनके लिए भी जरूरी ये क्लासेस हो जाते हैं। और यूपी ट्रिपल एस सी के तहत जो पीईटी यानी कि पेट का एग्जाम यानी कि लेखपाल का एग्जाम होगा उसमें भी जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो यहाँ से बन सकते हैं और इसी पैटर्न पर आधारित क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो क्लास को शुरू से लास्ट तक देखा करिए, डेली बेसिस पर देखा करिए। ऐसा मत करिए कि एक दिन क्लास देखिए अगले दिन गायब हो जाइए, क्योंकि इससे आपका ही नुकसान होगा। क्लासेस डेली बेसिस पर करेंगे, डेली मेहनत करेंगे तभी एग्जाम में सफल हो पाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर क्लास आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी अपने दोस्तों के साथ इस क्लास को तुरंत शेयर कर दीजिए ताकि और भी जितने दोस्त हैं वो क्लास में जुड़ पाएँ, कमेंट बॉक्स में प्रश्नों का उत्तर देते रहें, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। तो कल हमने तीस क्वेश्चन तक देख लिया था, फिर हम इकतीसवें क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है वो हवा का पर्यायवाची नहीं है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीसरा अनल। अनल जो है ये हवा का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से नग शब्द के लिए पर्यायवाची शब्द चुनिए। नग शब्द के लिए पर्यायवाची शब्द कौन सा है, नीचे दिए गए विकल्पों में से बताइए। इसका उत्तर है पर्वत, ऑप्शन नंबर पहला जो कि सही है। नग शब्द के लिए पर्यायवाची कौन सा है? पर्वत। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट किया करिए, ठीक है। सभी लोग प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में बताया करें। मैं आप लोगों के कमेंट को वीडियो के दौरान भी और वीडियो के बाद में भी देखता रहता हूं, तो आप लोग कमेंट किया करिए। मैं अगर रिप्लाई नहीं दे रहा हूं इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कमेंट देख नहीं रहा हूं, कमेंट सभी के देखे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ग में सभी शब्द अनेकार्थक हैं?
देखिए इसमें एक और ऑप्शन था तो वो क्वेश्चन में शामिल नहीं हो पाया है, इसलिए इस क्वेश्चन को स्किप कर दीजिए आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? बताइए, चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? इस क्वेश्चन को स्किप कर दीजिएगा इसके पहले वाले को, ठीक है। इसमें एक और ऑप्शन था, वो ऑप्शन गायब हो गया, वो शायद टाइप नहीं हो पाया है, तो कोई बात नहीं, अगले दिन उस क्वेश्चन को शामिल कर लेंगे। चलिए बताइए, चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चौथा, शशि। नेक्स्ट क्वेश्चन, शतदल का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? शतदल का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर चौथा, सरसिज। शतदल का पर्यायवाची कौन सा है? सरसिज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंजन का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? अंजन का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, काजल। अंजन का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? काजल है। अगला क्वेश्चन है, मृगांक का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से क्या है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीसरा, सुधाकर। सुधाकर जो है ये मृगांक का पर्यायवाची होता है। अगला क्वेश्चन है, हरिण का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? चुनिए आप। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चौथा, मृग। मृग जो है हरिण का पर्यायवाची शब्द है। अगला क्वेश्चन है, वायु शब्द का पर्यायवाची कौन सा है?
वायु का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, अनिल। अनिल जो है ये वायु का पर्यायवाची शब्द है। अगला क्वेश्चन, सेना का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? सेना का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? देखिए, सेना जो होते हैं वो एक ग्रुप को कहा जाता है, ठीक है। सेना जो होता है वो ग्रुप होता है और सैनिक जो है वो एक व्यक्ति के लिए उपयोग किया जाता है, एक पर्सन के लिए, इंडिविजुअल के लिए सैनिक यूज किया जाता है, ठीक है। तो सेना जो है वो ग्रुप के लिए होता है, इसलिए याद रखिएगा कि अनिक जो है यहाँ पे पर्यायवाची ऑप्शन नंबर पहला। अगला क्वेश्चन है, तलवार की घात से उसका हाथ खंडित हो गया। क्या लिखा हुआ है? तलवार की घात से उसका हाथ खंडित हो गया। तो यहां पर आपको घात का पर्यायवाची बताना है, बताइए। एक मिनट रुक जाइएगा, यहां पे पर्यायवाची नहीं, आपको विलोम बताना है, विलोम बताना है। तो घात का जो पर्या विलोम होगा वो होगा प्रतिघात। क्या हो जाएगा? प्रतिघात। I think typing error आज ज्यादा देखने को मिल रहा है। अगला क्वेश्चन है, आप बहुत ही निर्दय जान पड़ते हैं, इसके लिए बताइए क्या शब्द होगा? निर्दय, इसके लिए विलोम शब्द क्या होगा? इसका उत्तर है सहृदय। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पहला, सहृदय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें सदैव सत्य बोलना चाहिए, तो सत्य के लिए बताइए विलोम शब्द क्या होगा? इसका उत्तर है मृषा, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन थे जिनमें थोड़ा सा गलती देखने को मिल रहा था। अगला क्वेश्चन है, आग्रह शब्द के सटीक विलोम शब्द का चयन करें, तो आग्रह का विलोम शब्द जो है कौन सा होगा? आग्रह का होगा दुराग्रह। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पहला, दुराग्रह। अगला क्वेश्चन है, विरक्त शब्द के सटीक विलोम शब्द का चयन करें। विरक्त के लिए विलोम शब्द निम्नलिखित में से क्या होगा?
इसका उत्तर ऑप्शन नंबर पहला, अनुरक्त। क्या हो जाएगा साथियों? अनुरक्त हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोप का विलोम शब्द क्या होता है? आपको बताना है कोप का विलोम शब्द निम्नलिखित में से क्या होता है। उत्तर को कमेंट किया करिए, जितने लोग भी क्लास को देख रहे हैं कमेंट किया करिए, क्लास को शुरू से लास्ट तक देखा करिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है ये आपका। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, शांत। क्या हो जाएगा? शांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? इसका उत्तर है अपकर्ष। क्या हो जाएगा? अपकर्ष हो जाएगा। उत्कर्ष का विलोम क्या हो जाएगा? अपकर्ष हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव का विलोम शब्द क्या है? निम्नलिखित में से मानव का विलोम शब्द क्या है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर दूसरा, दानव। मानव का विलोम शब्द क्या है? दानव है। अगला क्वेश्चन, मधुर शब्द के सटीक विलोम शब्द का चयन करना है। आपको बताना है कि मधुर शब्द का विलोम क्या होगा। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चौथा, कटु। कटु जो है आपका यहां पर उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चौथा। अगला क्वेश्चन, इष्ट शब्द का विलोमार्थी शब्द क्या है? इष्ट का विलोम यानी कि अपोजिट वर्ड निम्नलिखित में से क्या है? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर तीसरा, अनिष्ट। इष्ट का क्या है? अनिष्ट यहां पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा उसको क्या कहते हैं? अगर पुरुष और स्त्री का जोड़ा हो उसे क्या कहते हैं? उसे युगल कहते हैं। याद रखिएगा, जब पुरुष और स्त्री का जोड़ा हो उसे युगल कहते हैं। दंपति में आता है आपका पति और पत्नी हो, ठीक है। और युग मतलब जोड़ा, उसमें जरूरी नहीं है कि एक पुरुष एक महिला ही हो। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा, किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा को क्या कहते हैं?
उसे कहते हैं अभिप्सा। क्या कहते हैं? अभिप्सा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरण पाने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? ये आपके वो क्वेश्चन है जिसमें वन वर्ड में आपको, ठीक है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उसे कहते हैं शरणार्थी। शरण पाने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? शरणार्थी। अगला क्वेश्चन है, जिसे कठिनाई से धारण किया जा सके, जिसे कठिनाई से धारण किया जा सके उसे कहते हैं दुर्वह। क्या कहते हैं? दुर्वह। ऑप्शन नंबर तीसरा। नेक्स्ट, दो पर्वतों के बीच की भूमि उसे क्या कहते हैं? जब दो पर्वतों के बीच की भूमि हो उसे कहते हैं घाटी। क्या कहते हैं? घाटी कहते हैं। जब दो पर्वतों के बीच की भूमि होती है उसे घाटी कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, भावुक हृदय में सुख दुख की सहज कोमल अनुभूति उसे क्या कहेंगे? भावुक हृदय में अगर सुख और दुख की सहज कोमल अनुभूति हो तो उसे क्या कहते हैं? उसे संवेदना कहते हैं। क्या कहते हैं? संवेदना। अगला क्वेश्चन, हर काम को देर से करने वाला, हर कार्य को, हर काम को देर से करने वाला उसे कहते हैं दीर्घसूत्री। क्या कहते हैं? दीर्घसूत्री। अगला क्वेश्चन, जिस पर आक्रमण न किया गया हो, जिस पर आक्रमण न किया गया हो उसे क्या कहेंगे? उसे कहते हैं अनाक्रांत। क्या कहते हैं? अनाक्रांत, जिस पर आक्रमण न किया गया हो। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन आदर्श के अनुकूल चलने वाला उसे कहते हैं गतानुगतिका। क्या कहते हैं? गतानुगतिका, यानी कि प्राचीन आदर्श के अनुकूल चलने वाला। अगला क्वेश्चन है, विधानमंडल द्वारा पारित या स्वीकृत विधि को हिंदी में क्या कहते हैं? एक वर्ड में बताना है कि जो विधानमंडल द्वारा पारित या फिर स्वीकृति जो विधि होती है, जो कानून होता है, उसे क्या कहते हैं?
उसे अधिनियम कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिनियम कहते हैं, ऑप्शन नंबर पहला। तो कितने क्वेश्चन हो गए यहाँ पे? साठ क्वेश्चन हो गए, ठीक है। चलिए, तो क्लास यहाँ पे एंड हुआ। मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है, और अपने सभी दोस्तों के साथ क्लास को शेयर किया करिए, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए, ठीक है। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन को ऑन करके, ठीक है। चलिए, तो पार्ट यहाँ पे सत्रह समाप्त हो गया। नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे पार्ट नंबर 18 में, जिसमें सामान्य हिंदी से रिलेटेड 2021 के लिए पूरे हिंदी का एमसीक्यू क्लास आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे और महत्वपूर्ण प्रश्नों के व्याख्या भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कि समीक्षा अधिकारी, दरोगा, पुलिस और लेखपाल एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। तो मिलते हैं पार्ट नंबर 18 में, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।